अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके साथ इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करेंगे कि National University of Medical Sciences यानी NUMS की तरफ से NUMS Entry Test 2022 के रिजल्ट का ऐलान कर दिया गया है। NUMS के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर लिंक अपलोड हो चुका है, जहां से कैंडिडेट्स अपने CNIC Number या Roll Number के थ्रू अपना रिजल्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। और Entry Test का रिजल्ट फाइंड आउट करते हुए कैंडिडेट्स को Roll Number या CNIC दोनों में से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करनी होगी। पहले कॉलम में Roll Number या CNIC Number मेंशन करने के बाद नीचे वाले कॉलम में कैप्चा कोड मेंशन करना होगा। दी गई पिक्चर में जो भी अल्फ़ाबेट्स या नंबर वगैरह दिए हों तो वो वाले यहाँ इस कॉलम में मेंशन करने हैं, जिसके बाद गेट रिजल्ट कार्ड के बटन पर क्लिक कर दें। NUMS का Entry Test 16 अक्टूबर को कंडक्ट हुआ था और NUMS के मुताबिक Entry Test का रिजल्ट दो हफ्तों के अंदर अनाउंस होना था। काफ़ी दिनों से स्टूडेंट्स की तरफ से इंतजार हो रहा था कि NUMS के Entry Test का रिजल्ट कब जारी होता है, तो आज 2 नवंबर को NUMS के Entry Test के रिजल्ट की अनाउंसमेंट की जा चुकी है। NUMS के Entry Test का रिजल्ट तो अनाउंस हो गया, लेकिन स्टूडेंट्स में इस वक्त सबसे बड़ी कंफ्यूजन इस बात को लेकर पैदा हो गई है कि जो NUMS का Entry Test का रिजल्ट है तो ये आउट ऑफ 100 में से अनाउंस किया गया है, यानी 100 नंबरों में से कैंडिडेट्स को परसेंटेज दी गई है। हालांकि जो NUMS का Entry Test है ये 150 MCQs का हुआ था, इसके अलावा जो साइकोलॉजिकल वाला पार्ट था उसके भी 100 MCQs थे। तो अब स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है कि ये रिजल्ट किस तरीके से तैयार किया गया है। तो देखिए, NUMS ने आप लोगों की आसानी के लिए जो है वो पूरे रिजल्ट का एक लमसम निकाल दिया, उसकी जो भी कैलकुलेशन बनती थी वो करके फाइनल आपको परसेंटेज बता दी है। क्योंकि NUMS Entry Test के दो पार्ट्स थे और Part-A में कैंडिडेट्स ने 150 MCQ सॉल्व किए थे, जिसमें बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स और इंग्लिश के MCQs थे, जबकि Part-B Psychological Test पर मुश्तमिल था और कैंडिडेट्स ने आधे घंटे में 100 MCQ सॉल्व किए थे। और NUMS की तरफ से ये अनाउंस कर दिया गया था कि जो Part-A है जिसमें Subject-wise MCQs हैं तो इसकी 95% weightage ली जाएगी, जबकि जो रिमेनिंग 5% weightage है तो ये Psychological Test यानी Part-B की होगी। तो अब बजाय ये Part-A का अलग से रिजल्ट अनाउंस करते हैं और उसके बाद Part-B का अलग से करते हैं और फिर उसकी ज़ाहिर है weightages भी हैं, 95% weightage पहले पार्ट की और Part-B की 5% weightage. तो अब रिजल्ट जो है ये, ये अक्यूमुलेट करके बनाया गया है। तमाम जो कैलकुलेशंस कंप्लीट करने के बाद फाइनल जो 100 परसेंटेज में से आपकी जितनी परसेंट बनती है तो वो वाला रिजल्ट अब अनाउंस हुआ है। यानी स्टूडेंट्स को एक किस्म की फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है कि आप इस लंबी चौड़ी कैलकुलेशन में ना पड़ें, बल्कि आपका फाइनल जो परसेंटेज NUMS के Entry Test में बन रही है तो वो वाली यहाँ पर शो की गई है। यानी मिसाल के तौर पर एक स्टूडेंट के Part-A के जो Subject-wise MCQs वाले टेस्ट में 150 में से लेट सपोज 140 नंबर आते हैं, फिर उसका जो Part-B है Psychological Test उसमें उसके 100 में से 80 मार्क्स बनते हैं। तो अब वो जो 150 में से 140 नंबर बने हैं उसकी 95 परसेंटेज ली गई है और उसके बाद जो 100 में से 80 मार्क्स आए हैं Psychological Test में तो उसकी 5 परसेंटेज ली जानी थी। तो अब ये सारी कैलकुलेशन कंप्लीट कर लेने के बाद आपको फाइनल परसेंटेज बता दी गई है। अब होगा ये कि मिसाल के तौर पर अब जब आपका रिजल्ट आया है तो इसमें आपके अगर NUMS के Entry Test में 100 में से 90 परसेंटेज बन रही है, तो इसका मतलब है कि ये आपकी 90 परसेंटेज है। और चूँकि मेरिट फार्मूला के अंदर NUMS के Entry Test की 50% weightage, अ, शामिल की जाएगी, लिहाजा 90 का अगर 50% लें तो ये आपकी 45% weightage, अ, मेरिट फार्मूला के अंदर शामिल हो जाएगी और रिमेनिंग 40% weightage FSc के नंबरों की और 10% weightage मैट्रिक के मार्क्स की होगी। तो NUMS के Entry Test में किसी किस्म की मिस्टेक नहीं है और ना ही इसमें किसी किस्म का कोई एरर है, बल्कि ये उन्होंने, अ, फाइनल कैलकुलेशन करने के बाद NUMS के दोनों पार्ट्स की weightages एक्यूमुलेट कर लेने के बाद फाइनल, अ, जो है वो परसेंटेज आपके साथ शेयर की है। और ये जो आपकी फाइनल परसेंटेज है ये as it is merit formula के अंदर इस्तेमाल होगी, जिसका 50% weightage ली जाएगी। और इसके साथ ही आपको बताते चलें कि पीएमसी के रेगुलेशंस के मुताबिक NUMS Entry Test को इस साल एक फुल फ्लेज Entry Test की हैसियत दे दी गई है और ऐसे तमाम स्टूडेंट जो Army Medical College Rawalpindi में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन्हें NUMS के अलावा और कोई दूसरा Entry Test देने की ज़रूरत नहीं है और सिर्फ NUMS Entry Test की बुनियाद पर ही Army Medical College में एडमिशन हो जाएगा। इसी तरीके से NUMS के साथ एफिलिएटेड जितने भी प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल एंड dental colleges हैं तो इनमें भी एडमिशन NUMS Entry Test की बुनियाद पर ही होंगे। और NUMS के जो एफिलिएटेड और कॉन्स्टिट्यूएंट सरकारी या प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल एंड dental colleges हैं इनमें एडमिशन के लिए NUMS Entry Test जो है इनफ है और MDCAT की इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। अब NUMS के Entry Test का रिजल्ट चूँकि अनाउंस हो चुका है तो इससे अगले मरहले में अब होगा ये कि NUMS की तरफ से पहले Army Medical College में एडमिशन ओपन होंगे, तमाम ऐसे स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकेंगे जिन्होंने NUMS का Entry Test दिया हो और इसमें ज़ाहिर है पासिंग परसेंटेज भी रखी गई है और ये बिल्कुल MDCAT वाली पासिंग परसेंटेज है। MBBS के केस में 55% और BDS के केस में 45% जो है ये पासिंग मार्क्स हैं। तो जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने NUMS का Entry Test पास किया हुआ तो वो Army Medical College में एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वैसे तो Army Medical College का मेरिट काफ़ी ज़्यादा रहता है, पिछले साल को नाइन्टी, 91% की रेंज में था, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आपका इतना एग्रीगेट बन रहा होगा तो ही आप एडमिशन के लिए होपफुल रह सकते हैं। और प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल एंड dental colleges में जो है वो मेरिट्स मुख्तलिफ हैं, कुछ के 90% की रेंज में हैं, कुछ के 88, 86% की रेंज में भी है। इंशाल्लाह अपकमिंग वीडियो में आपके साथ तमाम जो है वो स्टैटिस्टिक्स वगैरह शेयर करेंगे और लास्ट ईयर के क्लोजिंग मेरिट्स के साथ भी आपको कंपैरिजन करके बताएंगे कि इस साल कितने मार्क्स वाले स्टूडेंट्स के एडमिशन के चांसेस हैं। तो फिलहाल तमाम स्टूडेंट्स अपने NUMS के Entry Test का जो रिजल्ट कार्ड है इसका प्रिंट आउट ले लें, NUMS की ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू आप इसको डाउनलोड करके इसका प्रिंट ले सकते हैं और इसे आपने अपने पास सेव रखना है। इसके बाद आपने जहां भी अप्लाई करना है, चाहे Army Medical College के लिए या NUMS के एफिलिएटेड जितने भी प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल एंड dental colleges हैं, तो इनमें अप्लाई करते हुए आपको ये रिजल्ट कार्ड जो है वो साथ में अटैच करना पड़ेगा। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो भी आपको जो है वो मुतलका डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे या अपना NUMS का जो रिजल्ट कार्ड है उसका Roll Number और CNIC वगैरह ये इस किस्म के आपको तमाम जो पर्टिकुलर्स हैं ये भी मेंशन करने पड़ेंगे। और आपके NUMS के Entry Test का जो रिजल्ट है इसी की बुनियाद पर ही आप NUMS के तमाम एफिलिएटेड और constituent medical and dental colleges में अप्लाई करेंगे। इसके बाद आपको बताएं कि अगर आप Pakistan से बाहर किसी भी कंट्री में MBBS के लिए जाना चाहते हैं तो काशिफ राइट से राब्ता करें, जिनका MBBS abroad का काफ़ी सालों का एक्सपीरियंस है। आप हमारे PakEduCareer channel के रेफरेंस से इनसे राब्ता करें तो ये आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन और एडमिशन से रिलेटेड मुकम्मल फैसिलिटेशन प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद आपको बताएं कि कल ETEA की तरफ से जो कि KPK में MDCAT की टेस्ट कंडक्टिंग एजेंसी है, तो इनके ऑफिशियल, अ, जो सोशल मीडिया पेजेस हैं वहाँ पर कल एक पोस्ट की गई जिसमें बताया गया कि तमाम ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने MDCAT के लिए अप्लाई किया था और प्रोसेसिंग फ़ी छः हज़ार रुपये अदा की थी, तो ETEA की तरफ से सिर्फ एक हज़ार रुपया वो रखा जाएगा और बाकी के जो पाँच हज़ार रुपये हैं ये स्टूडेंट्स को रिफंड कर दिए जाएंगे।
ये खबर जो है वो जंगल में आग की तरह पूरी कंट्री में फैली, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा वीडियोज़ वगैरह भी बनी, सोशल मीडिया के ऊपर ये खबर जो है वायरल हुई है। और मैंने भी कल इसके ऊपर एक फुल फ्लैज वीडियो बता बनाई और उसके बाद आपको बताया कि किस तरीके से ईटा की तरफ से बाकायदा इसकी अनाउंसमेंट की जा चुकी है कि स्टूडेंट्स को पाँच हज़ार रुपये रिफंड होंगे और एक हज़ार रुपये सिर्फ MDCAT की प्रोसेसिंग फ़ी चार्ज की जाएगी। और अगर ईटा की तरफ से इस किस्म का काम किया जा रहा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि पंजाब और बाकी सूबों की तरफ से भी स्टूडेंट्स को इजाफी फ़ी जो है वो वापस कर दी जाएगी। लेकिन बाद में पता ही चला कि ईटा की तरफ से जो ये notification हैं इनमें एक तो बार बार चेंजेस की गई। इन्होंने पहले एक notification जारी किया जो जो कि डिलीट कर दिया गया, फिर दोबारा notification जारी हुआ और उसके बाद तीसरा notification भी जारी किया गया। लेकिन रात को फिर इन्होंने notification जो है अपने सोशल मीडिया पेजेस के ऊपर से रिमूव कर दिए और इसके बाद फिर ये खबर फैली कि जी ये बिल्कुल खबर फेक थी और इसमें किसी किस्म की सदाकत नहीं है। हालांकि इसमें जब पता किया गया तो पता ये चला कि इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर पेशरफ्त हो रही है, डेवलपमेंट्स की जा रही हैं और तकरीबन फ़ैसला जो है ये होने ही वाला था। लेकिन चूँकि अभी हतमी मंजूरी नहीं हुई थी, ईटा में ईटा ने थोड़ी सी जल्दबाजी में जो है ये notification जारी कर दिया और अपने सोशल मीडिया पेजेस के ऊपर बाकायदा इसकी अनाउंसमेंट कर दी कि जी स्टूडेंट्स को इजाफी फ़ी वापस कर दी जाएगी, जिस पर पीएमसी ने इन्हें मना किया और कहा कि अभी चूँकि ये 100% फाइनल नहीं हुआ है तो जब तक पीएमसी की तरफ से बाकायदा तौर पर मंजूरी नहीं दी जाती तब तक आप इसको अपने किसी भी फोरम के ऊपर जो है वो अनाउंस नहीं कर सकते हैं। इस सिलसिले में अरबाब जहांगीर जो कि बोल न्यूज़ के एक एंकर हैं, तो इनके यूट्यूब चैनल के ऊपर भी इन्होंने वजाहत की इस बात की कि ईटा ने जल्दबाजी में ये notification जारी कर दिया है, हालांकि अभी इसमें पेशरफ्त हो रही है। तो जैसे ही पीएमसी की तरफ से 100% कंफर्म हो जाता है और पीएमसी की तरफ से इसका ऑफिशियल notification जारी कर दिया जाता है तो इसकी जैसी बाकायदा अनाउंसमेंट होती है तो फिर 100% ये कंफर्म हो जाएगा कि स्टूडेंट्स को जो है वो फ़ी रिफंड होनी है या नहीं होनी। और अगर ये फैसला कर लिया जाता है तो Pakistan भर के तमाम प्रोविंसेस से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट्स को जो है वो पाँच हज़ार रुपये इजाफी फ़ीस जो है वापस कर दी जाएगी। लेकिन इस सिलसिले में अभी डेवलपमेंट हो रही है, ये खबर बिल्कुल फेक नहीं है। हाँ, सिर्फ ये है कि जल्दबाजी में notification जारी कर दिया गया, लेकिन जैसे इस सिलसिले में कंफर्म न्यूज़ सामने आती है और इस बात की 100% अनाउंसमेंट हो जाती है पीएमसी के ऑफिशियल सोर्सेज से, तो इंशाल्लाह अपकमिंग वीडियोज़ में इसकी इसकी आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन बता देंगे। PakEduCareer के प्रोफेशनल व्हाट्सएप ग्रुप को अब तक साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स और पेरेंट्स ज्वाइन कर चुके हैं, जिसमें रोजाना की बुनियाद पर educational news and update share की जाती हैं। जैसे कि यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध की तरफ से admissions ओपन किए गए तो इसका notification कंप्लीट डिस्क्रिप्शन के साथ शेयर कर दिया गया। इसी तरह रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के admissions और गुजरांवाला बोर्ड की तरफ से important press release, University of Sargodha के पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में अप्लाई करने की डेडलाइन की एक्सटेंशन, यूसैट के बैच थ्री में रजिस्ट्रेशन ओपन है, अप्लाई करने की डेडलाइन तीन अक्टूबर, के एम यू कैट 2022 के रिजल्ट की अनाउंसमेंट और जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के दाखिले, Pakistan नेवी की तरफ से सिविलियन के तौर पर ज्वाइन करने की अपॉर्चुनिटी और हायर एजुकेशन कमीशन की तरफ से लॉ गैट के Entry Test का notification, बोर्ड्स की तरफ से रिजल्ट के अनाउंसमेंट के बाद रिजल्ट गजट्स, एचईसी की तरफ से यूके में कॉमनवेल्थ स्कॉलरशिप्स के अनाउंसमेंट और केपीके के स्टूडेंट्स के लिए डीवीएम के प्रोग्राम में दाखिले, पंजाब में MDCAT UHS के ज़ेर इंतज़ाम कराने का फैसला और हायर एजुकेशन कमीशन की तरफ से Seeds for the Future Programme 2022। Pir Mehr Ali Shah Arid Agriculture University की तरफ से अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में एडमिशन के लिए स्पेशल एडमिशन टेस्ट और एनएफसी इंस्टीट्यूट फैसलाबाद में एडमिशन की डेडलाइन की 30 सितंबर तक तौसी। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से मेरिट लिस्ट की अनाउंसमेंट। सरफराज अहमद के बाद बाबर आजम का नाम भी नाइन्थ क्लास के फिजिक्स के निसाब में शामिल हो गया और University of Veterinary and Animal Sciences Lahore के लास्ट ईयर के क्लोजिंग मेरिट्स की डिटेल। और जम्मू कश्मीर में तीन बच्चों की मां ने दसवीं क्लास में फर्स्ट पोजीशन सिक्योर की। यूईटी लाहौर के अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में एडमिशन का शेड्यूल। पंजाब हुकूमत की तरफ से फ्री ऑनलाइन इंसाफ अकेडमी का आगाज। Pakistan मुस्तहकम पार्लिमान की तरफ से यंग पार्लियामेंट्री एसोसिएट्स की इंडक्शन। गर्ज के Pakistan में तालीम के शोबे से मुतालिक तमाम तर न्यूज़ एंड अपडेट्स जिनमें शामिल हैं admission, entry test, scholarships, army, navy, air force के ज्वाइनिंग प्रोग्राम्स, बोर्ड इम्तिहानात और हर तरह के notification और अनाउंसमेंट्स की तफसील ग्रुप में शेयर की जाती है। और ग्रुप ज्वाइन करने की फीस पूरे साल के लिए सिर्फ तीन सौ रुपए है। ग्रुप ज्वाइन करने का तरीका आप स्क्रीन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं।